हेलो स्टुडेंट्स मैं दीपक डपकरा वेदा केरियन इस्टिटूट के ओनलाइन प्रेटफर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूँ आज हम MP के जो प्री एगरिकल्चर टेस्ट होता है उसके सिलेबस के बारे में स्टेडी कर रहे हैं कि उसके अंदर जो क्रशी का सिलेबस होता है क्रशी बोतिकी का वह क्या क्या होता है कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ना है कितने कितने पढ़ना है और किस-किस लेवल तक आपको उनके बारे में जाना है सो सबसे पहले बात करते हैं इसका जो सबसे पहला topic है that is archimedes का principle ठीक है आपको archimedes के सिधांत के बारे में जानना है कि archimedes का सिधांत क्या होता है उसका derivation कैसे होता है उससे related जो bioncy force होता है body floating body जो है कि कोई भी वस्तु किस प्रकार से तेरती है यानि कि तेरने का जो नियम हो relative density क्या होती है घनत्व और सापेक्षित घनत्व जो होता है यह क्या होता है इसके बारे में अपन को इसमें पढ़ना है अब देखिए घनत्व की बात करते हैं अगर एक normal सा आप समझते हैं तो density या घनत्व जो होता है यह mass upon volume होता है mass upon volume होता है यानि कि कि किसी भी वस्तु का द्रव्यमान बटे आयतन द्रव्यमान को जब आयतन से भाग देते हैं तो जो आता है वो आपका गनात्व आ जाता है यानि कि द्रव्यमान बटे वोल्यूम आयतन जो होता है वही आपका गनात्व कहलाता है और इस गनात्व को अगर किसी दूसरे के सापेक्ष नापते हैं ठीक है, relatively अगर measure किया जाता है, तो यह आपकी relative density होती है, सापक्षित घना तो, साथ ही, next आपको जो इसमें देखना है, वो determination of RD by hydrometer, ठीक है, hydrometer के दुआरा, किसी भी जल के, या किसी भी विलियन के RD का निर्धारण किस तरीके से करते हैं, वो आपको इस chapter के अंदर देखना है, इन सब चीज़ों के आपको derivation करना है, साथ ही, इनके कुछ formula जो होंगे, उनका derivation करना है, और उट पर based कुछ basic से questions करना है, साथ ही साथ इसके previous year के questions, जो भी इस chapter से related है, आये हुए हैं, उन सब की अपन studies में करेंगे, second chapter की बात करते हैं, तो second chapter आपका दाब से related होता है, pressure से संबन्दित, जहां पर अपन बात करेंगे, atmospheric pressure क्या होता है, देखिए, generally, अगर मैं common से बात करता हूँ, तो आप अगर किसी चीज़ के उपर बल लगाते हैं, ठीके, तो वो आपका, आप उसे बल कहते हैं, force, ठीके, आप suppose इस दिवाल के उपर force लगा रहे हैं, तो यह आपका बल हो जाएगा, तो जो दाब है, यह क्या होता है, pressure क्या होता है, तो pressure जो होता है, यह हमेशा, willian के लिए होता है, यानि इतकी liquid की condition में, जो बल लगता है, जो भी बल आप द्रव के लिए लगाते हैं, द्रव में जो बल लगाया जाता है, ठीके, वह pressure होता है, pressure कभी भी ठोस में नहीं लगता, pressure कभी भी ठोस अस्तू में नहीं लगता, pressure हमेशा कहां लगता है, liquid के अंदर लगता है, द्रव में और कहां आता है गेसेस में द्रव और गेसों के अंदर जो होता है वह अपका pressure काम करता है सो atmospheric pressure का मेनिंग क्या हो जाएगा कि जो वायू मंडल है वायू मंडल ये दाब वायू मंडल प्रत्वी पर या किसी भी एकांग शेत्रफल पर कितना दाब डाल रहा है इसकी जो value होती है 1.01325 bar के equal होती है atmospheric pressure की जो value होती है और अगर मैं बार की बात करता हूँ तो 1 bar equals to 10 raised to power 5 Pascal होता है जो की pressure की unit होती है तो इस प्रकार से आपको pressure की पूरी detail study करना है ठीके अब pressure को जो measurement होता है वो barometer के दुआरा किया जाता है दाब का जो मापन होता है वो barometer के दुआरा किया जाता है तो यह barometer अलग-अलग प्रकार के होते हैं तो कितने प्रकार के barometer होते हैं उनमें से आपको हर एक की study करना है क्योंकि अग-अलग-अलग pressure को level को measure करने के लिए आप अलग-अलग चीजों का जो है बेरोमिटर का उपयोग करते हैं तो 14 बेरोमिटर की आपको इसमें study करना है और मौसम की इस्तधी से इसका संबंध क्या है इस प्रक्कार से आप इसमें relation establish करेंगे ठीक है बेरोमिटर का और weather condition मैनोमिटर का यह दोनों आपको इसमें देखना है next बात करते हैं pump की ठीक है तो pump जो होते हैं जनरली सारे pump जो होते हैं वो pressure पर वर्क करते हैं ठीक है force and vacuum pump तो force के द्वारा जो pump चलते हैं वो क्या है उसकी आपको study करना है vacuum pump क्या होता है ठीक है vacuum generate करके किस तरीके से pump को use किया जाता है या pump का उप्योग किया जाता है वो आपको देखना है ठीक है और symphon sanction pump जो होता है ठीक है symphon sanction pump एक परकार का pump होता है इसकी steady आपको करना है उससे related pressure के जो भी derivation होते हैं वो आपको करना है ठीक है इस सब चीजों को आपको देखना इसके formulae और शाथ ही सद इसके पूराने आये हुए questions के बारे में नेक्स चिप्टर की बात करते हैं घर्षण ठीक है आपका नेक्स-टोपिक होगा इसके अंदर घर्षण तो आपको δेखना है इसके अंदर की घर्षण के नियम क्या है अब घर्षण होता क्या है ठीक है घर अगर गर्शन लग रहा है इस प्रकार से आप देखते हैं कि अगर कोई वस्तु स्थिर रखी हुई है तो इसके उपर इसका कुछ मास होता है अगर आप इसको आगे की तरफ धक्का लगाते हैं तो आगे की तरफ चलने से पहले क्या होता है यह रुकिवी अवस्ता में रहता है यानि कि पीछे की तरफ एक बल लगता है जिसे आप गर्शन बल कहते हैं ठीक है एक बल लगता है जिसे आप गर्शन बल कहते हैं ठीक है तो यह गर्शन बल क्या होता है किन किन चीजों पर निर्भर करता है ठीक है गर्शन को क्या होता है ठीक है और गर्शन गुणांख यानि की कॉपीशंट ओफ रिक्षन एक्चुली कॉपीशंट ओफ रिक्षन जो होता है देखिए अगर यह कोई वस्तू थी जो किसी सर्फेस के उपर इस प्रकार से चल रही थी अगर यहाँ पर सर्फेस चेंज हो जाए लेट सपोस यह कांच था कांच के उपर फिसल रहा था और अगर आप इसको किसी दूसरी चीज यानि कि अगर पत्थर के उपर फिसलाएंगे तो दोनों तरफ चलने में आपको जो बल होगा वो अलग-अलग होगा यानि कि आपका मा अगर वही है ठीक है आप एक ही सेम पत्थर को एक बार कांच के उपर धक्का लगा रहे हैं और एक बार दूसरी किसी सरपेस या पत्थर के उपर धक्का लगा रहे हैं तो दोनों कंडिशन में जो आपका फ्रिक्शन फोर्स घर्षन बल होगा उसका मान अलग-अलग होता है यानि कि उन दोनों चीजों के लिए एक घर्षन गुणांग होता है जो वस्तू की प्रोपर्टी पर ठीक है वस्तू के गुणों पर निर्भर करता है तो इस प्रकार से हर वस्तू का अपना एक घर्षन गुणांग होता है जिसके उपर घर्षन की वेल्यू जो है वो निर भर करती है ठीक है गुणांक और आपको उसका निर्धारन करना है कि इस प्रकार से उसका निर्धारन किया जाता है ठीक है advantages और disadvantages of friction घर्षन के क्या-क्या लाव है और घर्षन से क्या-क्या हानिया होती है इन सब चीजों की study आपको इस chapter के अंदर करना है ठीक है next बात करते हैं machines की mechanics में machine जो भी होती है उनका working क्या-क्या होता है ठीक है simple machines की आपको study करना है जैसे lever हो गया pulley हो गई lever क्या होता है पुली क्या होती है ठीक है simple पईया जो होता है सरल पईया किस प्रकार से work करता है कैसे कैसे आप उसमें चीजों को mechanism के दुआरा different mechanism के दुआरा उन पर work किया जाता है ठीक है उनका construction and working mechanism ठीक है उनका construction कैसे होता है और वो किस mechanism पर work करती है उसके बारे मे आपको जानना है, उनसे क्या-क्या advantages है, फाइदे क्या-क्या है और velocity ratio efficiency of machine, ठीक है, किसी भी machine की velocity ratio efficiency जो होती है, एक factor होता है, machine की efficiency को जाचने के लिए, तो वो कैसे निकालते हैं, उसके बारे में आपको देखना है, machine का वेग अनुपात दक्षता, क्या होती है, कैसे find out करेंग किसी machine की वेग अनुपात दक्षता जादा होती है, तो क्या होता है, कम होगी, तो क्या होता है, इन सब चीजों के बारे में आपको देखना है, next बात करते हैं, गुरुत्वा कर्शन और गुरुत्व की, गुरुत्वा कर्शन बहुत अच्छा chapter है, ठीक है, अब गुरुत् गुचाई से वो हमेशां प्रत्वी की तरफ गिरता है, यानि कि प्रत्वी हमेशां सारी वस्तों के उपर एक बल लगाती है, जिसे गुरुत्वा कर्शन या गुरुत्व कहते हैं, प्रत्वी की केस में गुरुत्व कहा जाता है, अगर कोई दूसरी वस्तों होती है, तो गुरुत्वाकर्शन कहते हैं ठीक है capital G और small g में आपको relation बताना है कि छोटा g क्या होता है और बड़ा g क्या होता है यह universal gravitational constant होता है यानि कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्शन नियतांक और small g जो होता है यह universal gravitational यह capital G जो होता है यह universal gravitational constant होता है और यह gravitational acceleration होता है ठीक है गुरुत्वी तोरण होता है तो small g और capital G में इस प्रकार से कुछ relation बनता है that is g equals to gm by r square तो यह relation किस प्रकार से derive होता है ठीक है यहाँ पर g क्या है m क्या है r क्या है इन सब सीजों की बारे में आपको study करना है गुरुत्वा कर्शन में अगर प्रत्वी की सतव पर गुरुत्वा कर्शन क्या होता है प्रत्वी की सतव से कुछ height पर जाएंगे वहाँ पर गुरुत्वा कर्शन क्या होगा अगर प्रत्वी की सतव से अंदर की तरफ जाते हैं depth में जाने पर गुरुत्वा कर्शन में कि किस प्रकार से परिवर्तन होते हैं, उन सब चीजों की study करना है, ठीके, तो ये सारी चीज़े गुरुत्वा करशन के बारे में आपको देखना है, साथी सरल आवर्थ गती जो होती है, simple harmonic motion और सरल pendulum की study आपको करना है, pendulum किस principle पर वग करता है, harmonic motion क्या होता है, ठीके, rotation, इस प्र pendulum का जो motion होता है, इस प्रकार से, ठीके, तो pendulum के अंदर इसका time period क्या होता है, आवर्थ गती क्या होती है, आवर्थ गती किसे कहते हैं, ठीके, ये किन-किन चीजों पर जिरपर depend करता है, इसका जो आवर्थ काल होता है, वह किन-किन चीजों पर निर्भर करता है, इन सब ची करें heat इसमें आपको देखना है अलग-अलग प्रकार की heat जो होती है specific heat क्या होती है thermal capacity क्या होती है ठीक है यानि कि किसी भी बस्तों के अंदर जो heat को absorb करने की capacity होती है शमता होती है तापी शमता जिसे कहते हैं वो कितनी होती है ठीक है और next water equivalent of heat ठीक है कि heat के equivalent कितना water है कितने water में से उशमा जो निकलती है वो कितनी heat के equal होती है इन सारी चीजों के बारे में आपको देखना है next determination of specific heat of solid and liquid ठीक है ठोस और दरल की विशिष्ट उशमा का निर्धारन किन-किन चीजों के बारे में किया जाता है कैसे कैसे किया जाता है उन सब चीजों को आपको देखना है latent heat यानि कि गुप्त उशमा क्या होती है ठीक है गुप्त उशमा के बारे में पढ़ना है और determination of latent heat and ice and steam आपको जो गुपत उश्मा है किसकी आईस यानी की बर्फ की और इस्टीम यानी की भाप की इनकी गुपत उश्माओं के बारे में देखना है कि यह कितनी होती है और इनको किस प्रकार से डेराई किया जाता है इसकी मात्रा कितनी होती है ठीके कि एक ग्राम बर्फ को एक ग्राम पानी में कनवर्ट करने के लिए कितनी उश्मा की आवशक्ता पड़ेगी वही आपकी गुपत उश्मा कहलाती है यानि कि ऐसी उश्मा जो आवस्था परिवर्तन करती है ठीके तो वह कितनी होती है और उसे कैसे कैसे मैजर किया जाता है किस प्रकार से उसको derive करते हैं यह आपको देखना है next बात करते हैं कि अब उश्मा के बारे में देखा कि उश्मा होती क्या है तो next देखना है कि उश्मा का संचरण कैसे होता है ठीके उश्मा एक जगह से दूसरी जगह तक कैसे जाती है तो उश्मा के संचरण की तीन विध्या होती है एक होता है चालन दूसरा होता है संवहन और तीसरा होता है विकीरन तो इन तीनों के बारे में आपको देखना है कि conduction, convection और radiation के थ्रूप उश्मा का संचरन किस प्रकार से होता है उसकी क्या-क्या properties होती है, किस संचरन के माध्यम की जरूरत होती है, किस में माध्यम की जरूरत नहीं होती है तो यह सारी चीज़े आपको देखना है साथी अच्छा और बुरा चालक यानि good or bad conductor क्या होता है कौन उश्मा का अच्छा चालक है कौन उश्मा का बुरा चालक है और Newton का शितलन नियम ठीक है? Newton's law of cooling जो होता है वह क्या होता है इसको आपको इसके अंदर परावर्तन क्या होता है अपवर्तन क्या होता है ठीक है? rectilinear propagation light किस प्रकार से propagate होती है ठीक है? उसकी study आपको करना है shadow and eclipse क्या होते है pinhole camera किस principle पर काम करता है कैसे काम करता है उसके बारे में आपको देखना है prism के माध्यम से परावर्तन कैसे होता है परावर्तन क्या होता है अगर prism के थुरू होगा तो वह कैसे होगा ठीक है? साथी प्रकाश का जो फैलाव होता है प्रकाश के इस तरीके से फैलता है आप देखते हैं कि जनरली आकाश का जो color होता है वह नीला होता है तो आकाश का color निला क्यों होता है? प्रकाश का फैलाओ होने के कारण, तो कौन से color का फैलाओ होता है? ये सारी चीज़ों को आपको इसके अंदर देखना है. power spectrum क्या होता है कितने प्रकार के होते है और spectrum meter क्या होता है तो इन सब चीजों को आपको इस chapter के अंदर देखना है next जो बात करते हैं प्रकास related ही chapter है आपका प्रकाशिय उपकरण optical instrument जो होते हैं कि ऐसे सारे instrument जो प्रकाश पर काम करते हैं वो कौन-कौन होते हैं कैसे कैसे instrument होते हैं साथी आपको इसके अंदर देखना है मानोनेतर आप देखते हैं कि आप आपनी आखों से देख पा रहे हैं तो मानोनेतर भी एक परकार का Optical Instrument है, ठीक है, तो मानव नेतर के अंदर क्या चीज़े होती है, पुतली क्या होती है, आईरिस क्या होती है, यह सारी चीज़ों कि आपको इसके अंदर study करना है, और इसमें कितने प्रकार के दोश होते हैं, मानव नेतर के अंदर, ठीक है, मायोपिया, हाइपर मायोपिया, ना दूर दरश्टी दोश, निकर दरश्टी दोश, यह सारी चीज़ों कि आपको इसमें study करना है, साथ ही photographic camera, सरल और योगिक microscopic telescope, यानि कि photographic camera क्या होता है, और सरल और जो compound microscope और telescope होते हैं, उसके अंदर उनका जो derivation होता है, कि किस प्रकार से, दूर की चीज़ों को और पा चीज़ों के अंदर करना है, नेक्स बात करते हैं, magnetism, यानि कि चुमबक अत्व, ये भी बहुत अच्छा chapter है, ठीके, सबसे पहले इसमें आपको देखना है कि चुमबक क्या होता है, ठीके, चुमबक की शेत्र क्या होता है, जहां तक चुमबक का प्रभाव होता है, वो आ रेखाएं क्या होती है, ठीके, कि अगर आप किसी चुमबक की शेत्र में किसी बिंदू को या किसी भी बस्तू को रखते हैं, तो वो कितना तेजी से या कितना धीरे उससे पास आएगा या उसके दूर जाएगा, इन सब चीजों के बारे में आपको देखना है, ठीके, और तो next है, neutral point क्या होता है, neutral point यानि कि वह point जहां पर चुमबक नहीं होता है, तो वो neutral point कहा होता है, couple acting उन्हें, magnetic placed ये उनिफॉम magnetic field, कि अगर magnetic field के अंदर कोई point रखा हुआ है, charge particle रखा हुआ है, या कोई फथार्थ हुआ है, तो उस पर किस प्रकार से दो अलग-अलग force, यान magnet का movement किस प्रकार से होता है वो देखना है tangent law and its limitations ठीक है tangent law क्या होता है इस पर से रेखा का नियम और उसकी क्या-क्या कमिया है उसके बारे में आपको देखना है नेक्स्ट बात करते हैं electric charge चार्ज बहुत अच्छा चेप्टर है तो electric charge क्या होता है किसकी वज़ा से होता है कैसे generate होता है इन सब चीजों की बारे इस study आपको इसके अंदर करना है इसके अंदर electric potential यानि की विद्यूत विभाव क्या होता है ठीके साथ ही एक आवेश के कारण विद्यूत विभाव क्या होगा ठीके विद्यूत शेत्र क्या होता है उसकी intensity क्या होती है और एक चालक तार के अंदर विद्यूत विभाव क्या होता है कैसे उसको measure करते है ठीक विद्यू शम्ता क्या होती है उसकी unit क्या होती है यह आपको देखना है और it's a value for a spherical conductor एक गोलाकार चालक के लिए इसका मान क्या होगा इसकी study आपको करना है किसकी electric शमता की विद्यू शमता का मान एक गोलाकार चालक के लिए कितना होगा वो आपको देखना है ठीक है गोलाकार और समातर plate condenser क्या होते हैं और एक condenser की शमता का सिध्धान्त जो है इसकी बारे में भी आपको इस्टेडिस के अंदर करना है कि condenser का principle क्या होता है ठीक है condenser capacitor का principle क्या है और spherical और parallel plate condenser के बारे में आपको जानना है ठीक है next current से ही related echo chapter है आपके पास ohm slack ठीक है ohm का नियम जो होता है वह क्या है उसकी study करना है ohm के नियम से आपको पता हो तो आप resistance को derive करते हैं तो resistance की study करना है resistance यानि की प्रतिरोध क्या होता है प्रतिरोधों को श्रेणी में और series में और parallel में किस प्रकार से जोड़ा जाता है उसको जो resultant बनता है परिणामी क्या होता है वो आपको देखना है Electromotive बल, Electromotive force क्या होता है और विबवांतर यानि की potential difference क्या होता है किस प्रकार से बनता है यह आपको देखना है Potentiometer द्वारा दो कोशिकाओं की EMF की तुलना करना Potentiometer जो potential measure करता है दो चीजों के बीच में उनका EMF यानि की Electromotive force किसका दो कोशिकाओं का किस प्रकार से आप measure करेंगी Potentiometer के द्वारा यह आपको देखना है Next है, heating, heat effect Current का heating effect यानि की current के द्वारा ताप का क्या प्रभाव होता है किसी wire के अंदर आप current flow करते हैं तो क्या वो गरम होता है उसे इसका heating effect केते हैं कि current के flow होने से heat का बनना That is heating effect of current ठीक है और Joule के calorimeter principle द्वारा JNEM का निर्धारन Joule का JNEM होता है उसका आपको निर्धारन करना है और घर के में जो भी तार जुड़े हुए होते हैं Like electric iron हो गया, electric power हो गया और उर्जा का जो भी चीजे आपके घरों में जुड़ी होती है तो वो कौन से क्रव में जुड़ी होती है घर के अंदर जो भी तारों के जोड़ होते हैं वो कैसे कैसे होते हैं उन सब की studies में आपको करना है So, ये आज का अपना पुरा syllabus का discussion था कल से अपन basic physics स्टार्ट करेंगे जहां पर आप units के बारे में जानेंगे तब तक, thank you